Hello fans, welcome to manhwa Prime. ये है Supreme cultivation का episode 8। Now let's begin. Episode शुरू में देखते हैं लूफी ने फैंगली के बंदों की बहुत ज़्यादा इंसल्ट कर दी होती है, जिसका बदला लेने के लिए फैंगली का एक दूसरा बंदा जिसका नाम नीमिंग है वो आता है। वो लूफी को फाइट के लिए चैलेंज करता है। दोनों के बीच फाइट शुरू होती है। लूफी बड़ी आसानी से नीमिंग को हरा रहा होता है। लूफी का फाइनल अटैक नीमिंग को पड़ने वाला होता है। इसी से वहाँ पर फैंगली खुद जाता है और अपने अटैक से लूफी के उस अटैक को पूरी तरह से बेकार कर देता है। फिर फैंगली लूफी से कहता है, तुमने मेरे एक साथी नीमिंग को काफ़ी अच्छी टक्कर दी और लगभग उसे हराने वाले थे। इससे पता पड़ता है तुम में काफ़ी पावर है, लेकिन तुम मेरे सामने नहीं टिक पाओगे। इसी समय वहाँ पर और भी बहुत सारे डिसिपल्स आ जाते हैं। वो फैंगली को देख कहते हैं, ये तो फैंगली है, ये आउटर सेक्ट में रैंक ट्वेल्थ का डेसिपल है। फैंगली कहता है, सुन रहे हो तो अब तुम्हें डर तो नहीं लग रहा? लूफी कहता है, मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें अपनी पावर के ऊपर कुछ ज़्यादा घमंड हो गया है। आ जाओ हम दोनों फाइट करते हैं, फिर मैं तुम्हारा घमंड तोड़ दूंगा। इसी समय एक जोर से आवाज सुनाई देती है, फैंगली ये आउटर सेक्ट है, तुम्हारे खेलने का मैदान नहीं, जहां पर तुम ऐसे आकर किससे फाइट करोगे। ये कहते हुए एक और कल्टीवेटर वहां पर आ जाता है जिसका नाम गाओ चैंग है। ये भी एक बहुत शानदार कल्टीवेटर है। आउटर सेक्ट के अंदर इसकी रैंक टेन है। फैंगली गाओ से कहता है, गाओ तुम बीच में मत आओ, ये मेरे और इस लड़के के बीच की बात है। गाओ कहता है, अब तो मैं बीच में आ चुका हूँ, जब तक मैं यहाँ पर हूँ यहाँ पर कोई फाइट नहीं होगी। फैंगली कहता है, चलो ठीक है, तो फिर पहले तुम्हें ही हटा देते हैं। ये कहते हुए फैंगली अपनी तलवार से गाँव पर अटैक करने के लिए गाँव की तरफ भागता है। गाँव भी अपनी तलवार की करके उस अटैक को ब्लॉक करता है। इसके बाद में उन दोनों के बीच में एक बहुत तगड़ी फाइट स्टार्ट हो जाती है। वो दोनों के दोनों अपनी अपनी तलवारों से एक दूसरे पर अटैक करने लगते हैं और दूसरे के अटैक को डॉज करने लगते हैं। लूफी ये सब कुछ दूर से देख रहा होता है। वो ये देख के सोचता है, ये लड़का गाँव यहाँ पर हमारे फाइट को रोकने के लिए आया था और अब तक खुद ही फाइट कर लिया, चलो बढ़िया है, लड़ मरो आपस में ही। तभी फैंगली और गाँव अपना फाइनल अटैक करने के लिए एक दूसरे की तरफ भगते हुए आते हैं। उन दोनों के अटैक एक दूसरे से टकराने वाले होते हैं। इसी से वहाँ पर एक एल्डर आ जाता है और उन दोनों के अटैक से बीच में आकर अपने हाथों से ही उन दोनों की तलवारों को रोक देता है और फिर चिल्ला के उन दोनों से कहता है, चैंगलन cultivation के रूल्स को क्या तुम भूल चुके हो? इस तरह से तुम कहीं पे भी फाइट नहीं कर सकते हो। ये सुनकर दोनों कल्टीवेटर उस एल्डर से माफी मांगने लगते हैं। एल्डर तुरंत उन दोनों को माफ कर देता है और उनसे कहता है, ठीक है, अब सबके सब जाओ यहाँ से, मुझे कोई भी यहाँ दिखाई नहीं देना चाहिए। यहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है। लूफी को इस चैंगलन कल्ट में आए हुए नौ महीने हो चुके हैं। चैंगलन cultivation का एक नियम होता है, यहाँ पर एक बिल्डिंग है जिसको ट्रायल टावर बोलते हैं। हर एक कल्टीवेटर जो कि इस चैंगलन कल्ट के अंदर एडमिशन लेता है उसे एक साल के अंदर अंदर इस पूरी बिल्डिंग को, इस पूरे ट्रायल टावर को क्लियर करना होता है। इसी टावर को क्लियर करने के लिए लूफी इस टावर के पास में आया है। इस टावर पे टोटल तीन फ्लोर है। हर फ्लोर के ऊपर मॉन्स्टर्स है। लूफी एक कूपन लेकर इस टावर के अंदर घुस जाता है। दो तीन डिसिपल लूफी को देख रहे होते हैं। वो देख के कहते हैं, ये तो लूफी है ना, ये बहुत शानदार डिसिपल है।
दूसरा कल्टीवेटर कहता है, हाँ मैंने भी इसके बारे में सुना है, चलो अब देखते हैं ये इस टावर के अंदर कितना कर पाता है। ज़्यादा से ज़्यादा ये आज पूरे दिन में केवल इस फर्स्ट फ्लोर को कंप्लीट कर पाएगा। वो दोनों कल्टीवेटर्स ये कह रहे होते हैं। इतनी देर में लूफी फर्स्ट फ्लोर कंप्लीट कर देता है। उस बिल्डिंग के फर्स्ट फ्लोर के ऊपर एक लाइट चमकने लगती है जो कि सिंबल होता है फर्स्ट फ्लोर क्लियर हो चुका है। ये देखकर दोनों कल्टीवेटर बहुत चौंक जाते हैं। उससे कुछ सेकंड बाद में ही सेकंड फ्लोर की भी लाइट चमकने लगती है। इसका मतलब लूफी ने सेकंड फ्लोर को भी क्लियर कर दिया है। इसके बाद में हमें उस ट्रायल टावर के अंदर का सीन दिखाते हैं। लूफी थर्ड फ्लोर पर है। लूफी के सामने एक बहुत बड़ा वुल्फ होता है जो कि आगे बढ़कर लूफी पर अटैक करता है। लूफी बड़ी आसानी से उस वुल्फ को भी हरा देता है। तीनों फ्लोर से कंप्लीट होते ही लूफी उस टावर से बाहर निकल जाता है। हर एक डिसिपल को इस ट्रायल टावर में कंप्लीट करने में जितना टाइम लगा होता है उसे काउंट किया जाता है, उसके हिसाब से उसे रैंक दी जाती है। लूफी को 60 रैंक मिली है। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है। लूफी एक एल्डर का उसमें आया होता है। वो एल्डर लूफी से कहता है, तुम रेड फायर टेक्निक के नाइन्थ लेवल पे पहुंच चुके हो, वो भी एक साल से भी कम समय में। सच में तुम एक बहुत शानदार कल्टीवेटर हो। लूफी कहता है, तो फिर अब तो मुझे इसका रिवॉर्ड मिलना चाहिए जो कि कंट्रीब्यूशन पॉइंट। ये सुनकर वो एल्डर लूफी की तरफ एक टोकन बढ़ाता है और फिर लूफी से कहता है, इस टोकन की मदद से तुम कोई भी मिस्टिकल टेक्निक सीख सकते हो। लूफी उस टोकन लेकर अपने पास में रख लेता है। इसके बाद में हमें ग्युनसुई को दिखाते हैं। इस पूरे 8-10 महीने के टाइम में लूफी ग्युनसुई से भी बहुत आगे निकल चुका होता है। लूफी कहती है, इस पूरे सेट के अंदर मेरी रैंक 98 है, लेकिन लूफी अभी भी मुझसे बहुत ज़्यादा आगे है। लेकिन मैं इस गैप को काफ़ी तेज़ी से कम करती जा रही हूँ। मुझे पूरा यकीन है एक टाइम आएगा जब मैं उससे आगे निकल जाऊंगी। इसके बाद में हमें लेडी कल्टीवेटर जाओ होंग को दिखाते हैं जो कि एक होटल के अंदर बैठी होती है। तभी जाओ के पास में टाइशो नाम का एक डेसिपल आता है। उसके हाथ में काफ़ी सारा खाना होता है। वो जाओ से कहता है, क्या मैं यहाँ पे बैठ सकता हूँ? जाओ उसे बैठने की परमिशन दे देती है। फिर टाइशो जाओ होंग से कहता है, जाओ होंग मैंने आपके बारे में बहुत सुना है, आप काफ़ी ज़्यादा ताकतवर हो, आपने बहुत कम टाइम में चीप डिटेक्शन के कई सारे लेयर्स को कंप्लीट कर लिया है। जाओ होंग कहती है, टाइशो तारीफें तो मैंने आपकी बहुत सुनी है, आप भी cultivation में काफ़ी अच्छे हैं। ये सुनते ही टाइशो के मन में लड्डू फूटने लगते हैं। वो सोचने लगता है, इस चैगलन cultivation की चार सबसे सुंदर लड़कियों में से एक मुझे जानती है और मेरे बारे में उसके पास में इन्फॉर्मेशन है। टाइशो उन चार लड़कियों के बारे में सोच रहा होता है। इसी समय दो लड़कियां आकर टाइशो की चिपकने लगती है और टाइशो से कहती है, आप हमें भूल तो नहीं गए, हम भी आप ही काफ़ी अच्छी दोस्त है। टाइशो उनको खुद से दूर करने लगता है और उनसे कहता है, मेरे पास ही मत कहो। ये कहते हुए टाइशो सोचने लगता है, जाओ होंग मेरे सामने बैठी हुई है, जब वो देखेगी कि ये दोनों लड़कियां मेरे से चिपक रही है और मुझसे इस तरह दोस्ती करना चाहती है तो वो हो सकता है मुझसे इंप्रेस हो जाए। ये कि सोचते हुए टाइशो सामने की तरफ देखता है, जाओ हो उसकी तरफ देख ही नहीं रही होती है। ये देखकर टाइशो को बहुत बुरा लगता है। वो सोचने लगता है, ये क्या हो रहा है, ये तो मुझे इतनी बुरी तरह से इग्नोर कर रही है, मैं सामने बैठा हूँ और ये किसी और को देख रही है। फिर हम देखते हैं जाओ हो इस टाइम पर लूफी की तरफ देख रही होती है। लूफी उसी होटल की साइड वाली एक टेबल के ऊपर बैठा होता है।
जाओ होंग लूफी को अपने वाले टेबल पर बुलाती है। ये देखकर लूफी खुश जाता है। लूफी तुरंत उठकर उस टेबल पर आके बैठ जाता है। ये बात टाइशु को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही होती है। जाओ होंग और लूफी आपस में बात कर रहे होते हैं और वहीं टाइशु सोच रहा होता है कि किस तरह से लूफी की इंसल्ट करे। जब उसे और कोई पॉइंट नहीं मिलता तब वो लूफी से कहता है, लूफी मैंने सुना है तुम्हारे पास में ऑर्डिनरी बॉम्ब फ्रेम है, इसके बावजूद भी तुम cultivation में काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुके हो, लेकिन इसमें ज़्यादा खुश होने वाली बात नहीं है। अभी के टाइम पे तुम भले ही आगे हो, लेकिन धीरे धीरे तुम्हारी स्पीड कम होने लग जाएगी और हम सब तुम्हें पीछे छोड़ देंगे, तुम एक जगह पर रुके रह जाओगे। ये सुनकर लूफी टाइशो की तरफ देखता है, हंसता है और फिर उसे इग्नोर कर देता है। लूफी की बातें लगातार जाओ होंग से चलती रहती है। ये देखकर टाइशो को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है। टाइशो सोचने लगता है ये सब क्या हो रहा है, इतनी बुरी तरह से इग्नोर कर रहे हैं मेरे को। फिर टाइशो को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। टाइशो जल्दी से खड़ा होता है और फिर लूफी से कहता है, लूफी ये तुमने बिल्कुल भी ठीक नहीं किया, चलो मेरे साथ बाहर आओ, इस सब को हम बाहर सेटल करेंगे। लूफी कहता है, अंधे हो क्या, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा मैं खाना खा रहा हूँ। टाइशो कहता है, मैं अपनी बात को दोबारा से रिपीट नहीं करूंगा, जल्दी से मेरे साथ बाहर चलो। ये कहते हुए टाइशो लूफी का हाथ पकड़ लेता है। लूफी तुरंत अपना हाथ झटक कर अपने हाथ को टाइशो के हाथ से छुड़ा लेता है। ये देखकर टाइशो को बहुत गुस्सा आता है। टाइशो वहीं पर लूफी के मुक्का मारने की कोशिश करता है। लूफी तुरंत अपने एक ही हाथ से टाइशो के उस अटैक को ब्लॉक कर लेता है। ये देखकर ये दोनों लड़कियां बहुत ज़्यादा चौंक जाती है। वो कहने लगती है, लूफी ने टाइशो के अटैक को इतनी आसानी से ब्लॉक कर लिया। इस समय लूफी टाइशो के हाथ को केवल पकड़ ही नहीं रखा होता है, उसके हाथ को कस के दबा भी रहा होता है। इससे टाइशो के हाथ में बहुत तेज दर्द होता है, लेकिन वो बिल्कुल भी दिखाता नहीं है। वो बस जल्दी से अपने हाथ को झटक कर अपने हाथ को लूफी के हाथ में छुड़ा लेता है। फिर हम देखते हैं टाइशो के हाथ के ऊपर बहुत सारी खरोचें पड़ी होती है, लेकिन अब क्योंकि साइड में लड़कियां हैं तो टाइशो उस पूरे दर्द को कंट्रोल करता है और फिर लूफी से कहता है, लूफी ये तुमने बिल्कुल भी सही नहीं किया है, तुम्हें इसका बहुत ज़्यादा रिग्रेट होगा। ये कहते हैं टाइशो वहां जाने लगता है। लूफी कहता है, मेरा खाना बस खत्म होने वाला है, खाना खत्म करते मैं बाहर आ जाऊंगा, तुम चाहें तो तब फाइट कर सकते हैं, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ी देर वेट कर लो। टाइशो कहता है, नहीं अब मेरा मन नहीं है, तुम्हारी किस्मत अच्छी है, तुम इस बार बच गए, लेकिन जब अगली बार मिलेंगे तब ये फाइट जरूर होगी। ये कहते हुए टाइशो उन लड़कियों के सामने अपनी जीत बजाकर वहां चला जाता है। और यहीं पर इस सीरीज का ये एपिसोड खत्म होता है। Now thank you for watching.